Subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, तो स्वागतम दोस्तों। श्वसन तंत्र रेस्पिरेटरी सिस्टम से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने के लिए tablet, syrup तथा इनहेलर, जिसे हम पंप के नाम से भी जानते हैं, अवेलेबल है। लेकिन इसके अलावा एक प्रिपरेशन और अवेलेबल है जो श्वास से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाती है, और वह प्रिपरेशन है रेस्पुल, जिसे नेबुलाइज भी कहते हैं। यह एक प्रकार का प्लास्टिक का एम्पुल होता है जिसमें लिक्विड भरा होता है और इसे एक मशीन की सहायता से मरीज को इनहेल कराया जाता है, सूंघाया जाता है। और जिस रेस्पुल के बारे में आज हम जानेंगे वह है salbutamol रेस्पुल। हम इस वीडियो में जानेंगे किन किन मरीजों को ये रेस्पुल किन किन स्थितियों में दिया जाता है, बच्चों में कितनी मात्रा में कितनी दिनों तक दिया जाएगा, बड़ों में कितनी मात्रा में दिया जाएगा, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, इसके अलावा के अन्य महत्वपूर्ण बातें। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें जिससे पूरी जानकारी आपको salbutamol रेस्पुल के बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। salbutamol, जिसे हम एल्ब्यूटेरोल नाम से भी जानते हैं, एक bronchodilator क्लास की दवा है जो श्वास नली तथा लंग्स के मसल को रिलैक्स करती है, इनको फैलाती है तथा श्वास संबंधी जो समस्या है उनको दूर करने का कार्य करती है। salbutamol रेस्पुल, जिसे हम salbutamol respiratory solution तथा salbutamol nebulize के नाम से भी जानते हैं, अगर इसके स्ट्रेंथ तथा पैकेजिंग की बात की जाए जो इसकी पैकेजिंग है दो अलग अलग पैकेजिंग में अवेलेबल है, जिसमें 2.5 ml single use ampoule packing में तथा 15 ml की जो बॉटल पैकिंग है ये मल्टी डोज पैकिंग में आती है। जो 2.5 ml का एम्पुल है इसकी जो स्ट्रेंथ है 1 मिलीग्राम salbutamol पर 1 ml होगा और जो 15 ml की बोतल है इसमें 5 मिलीग्राम salbutamol प्रति 1 ml होगा। ये इसकी स्ट्रेंथ है। और इनके प्राइस की बात करें तो जो salbutamol 2.5 ml का एम्पुल है यह आपको 5 से 6 रुपये में तथा जो 15 ml की बोतल है यह आपको 12 से 15 रुपये में मिल जाती है। अब अगर जानें इस salbutamol रेस्पुल को आप मेडिकल स्टोर पे किस नाम से खरीद सकते हैं, तो इससे आप इस रेगुलर नाम से नहीं खरीद के, इसके जेनरिक नाम से नहीं खरीद के, इसके कुछ ब्रांड नेम से खरीद सकते हैं। और जो popular brand name है उसमें asthalin respules इसका सबसे popular brand name है जो सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। और इसके अलावा एक और ब्रांड नेम है जो ventorlin respules है। इन दोनों नाम से आप इसे खरीद सकते हैं और इन दोनों की प्राइस मैंने बताई थी। अब वीडियो में आगे इसके यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इस रेस्पुल का प्रयोग लिया जाता है। जैसा कि हमने जाना था, ये bronchodilator क्लास की दवा है जो श्वास नली तथा लंग्स में आ, मसल्स को फैला के उनको रिलैक्स करके श्वास संबंधी समस्याओं को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाती है। तो यदि किसी व्यक्ति को या बच्चे को अस्थमा की शिकायत हो जिसमें व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत होती है तो यह रेस्पुल उन्हें दिया जाता है। कोई पेशेंट है जिसको एलर्जिक अस्थमा हो गया हो तब यह दिया जाएगा। किसी एलर्जी के कारण ब्रोंकोस्पास्म हो गया हो, मतलब श्वास नली में जो मसल्स है वो खींचा हो कर दिए हो, लंग्स में खींचा हुआ आ गया हो जिससे श्वास लेने में दिक्कत आ रही हो, इसके अलावा किसी बच्चे को या बड़े को न्यूमोनिया हो गया और जिस कारण से म्यूकस उसके चेस्ट में तथा जो श्वास नली में जम गया हो, सांस नहीं ले पा रहा हो, बहुत तेज चेस्ट में से आवाज़ आ रही हो, तो उस समय में भी जो उन्हें ब्रोंको डायलेट करके, जो लंग्स को डायलेट करके म्यूकस को बाहर निकालने के लिए फ़ायदेमंद है। किसी को कॉमन कोल्ड हो गया हो लेकिन वो बहुत लंबे समय से हो और सीवियर स्थिति में पहुंच गया हो, जिससे भी चेस्ट में आवाज़ आना, नाक से सांस नहीं ले पाना, बच्चा मुंह खोल के कई बार सांस लेता है, बहुत तेज़ आवाज़ आती है नाक में से और चेस्ट में से, तो उस समय में भी यह रेस्पुल बच्चे को दिया जाता है। और इसके अलावा भी किसी भी प्रकार की अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो इन्फेक्शन है, जिस कारण से ब्रोंकाई तथा जो लंग्स है इनमें स्वेलिंग आ जाए या स्पास्म हो जाए, जिस कारण से श्वास लेने में दिक्कत हो रही है, तो यह रेस्पुल उन्हें दिया जाता है। अब इस रेस्पुल के साइड इफेक्ट को जान लेते हैं, उसके बाद में जानेंगे इसकी डोजेस के बारे में किसको कितना दिया जाता है। अगर साइड इफेक्ट को जाने, जो कॉमन साइड इफेक्ट में, उसमें व्यक्ति को ये इनहेल करने के बाद में पल्पिटेशन मतलब हार्ट रेट उसकी बढ़ जाएगी, साथ ही हाथ पाँव में कंपन हो सकता है, नर्वसनेस उसे लग सकता है, थकान होना, गले में इरिटेशन सा लगना, एंकल्स में सूजन आ जाना तथा मसल्स में दर्द होना, ट्रेमर होना जैसी स्थिति हो सकती है। ये कुछ साइड इफेक्ट इसको लेने पर होते हैं। हालांकि ये साइड इफेक्ट एक दो दिन में दवा सेट सूट हो जाने पर ठीक हो जाते हैं, लेकिन यदि किसी व्यक्ति को ये ठीक नहीं हो या सीवियर स्टेज में पहुंच जाए तो अपने डॉक्टर से मिले, जैसे ये दवा आपको नहीं दे, कोई दूसरी दवा देके आपका ट्रीटमेंट किया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस रेस्पुल की क्या डोज होती है, बच्चों में कितना देते हैं, बड़ों में कितना देते हैं, साथ ही किस तरह से इसको मशीन द्वारा दिया जाता है। अगर एडल्ट में तथा वह बच्चे जिनकी उम्र 12 साल से ज़्यादा है उनमें डोज की बात की जाए तो इसमें 2.5 ml का जो एम्पुल है, पूरा एम्पुल उन्हें एक टाइम में दिया जाएगा। ये दिन में दो बार सुबह तथा शाम सामान्य तौर पर दिया जाता है और ज़्यादा आवश्यकता हो तो दिन में तीन बार या चार बार तक भी दिया जा सकता है। और कोई बच्चा है जिसकी उम्र छः वर्ष से लगाकर बारह वर्ष की है तो उन्हें 0.63 मिलीग्राम या 0.63 ml आप कह सकते हैं, वहाँ से लगाकर 1.25 ml मतलब सवा ml तक दिया जा सकता है, जिसमें सुबह शाम एक एक डोज दी जाएगी और ज़्यादा आवश्यकता हो तो तीन से चार बार भी दिया जा सकता है। और कोई बच्चा है जिसकी उम्र दो वर्ष से छोटी है तो उससे सिर्फ पीडियाट्रिक डॉक्टर उसकी कंडीशन था उसका वेट देख के डोज कैलकुलेट करके देते हैं। अगर बात करें ड्यूरेशन की तो इसे सामान्यतः तीन दिन तक दिया जाता है, कभी कभार पाँच दिन और दस दिन भी दिया जा सकता है और एसओएस में जब आवश्यकता हो इसका प्रयोग ले सकते हैं। और कई बार आपने देखा होगा इस रेस्पुल को एनएस में डाइल्यूट करके भी लगाते हैं। यह वह स्थिति होती है जब या तो salbutamol की जो वॉल्यूम है बहुत ही कम हो या आप हायर स्ट्रेंथ को डाइल्यूट करके नॉर्मल डोज एडजस्ट करना चाह रहे हो, तो दोनों स्थिति में एनएस में डाइल्यूट करके इसे दिया जाता है। अब जानते हैं इसको किस तरह से लगाया जाता है, वह कौन सी मशीन है जिस मशीन के द्वारा इसको लगाया जाता है उसे nebulizer मशीन कहते हैं। इसमें एक मशीन, एक पाइप, कप तथा मास्क, ये चार इसके टाइप पार्ट्स होते हैं जिसमें मास्क को मरीज के मुंह पे लगाया जाता है और जो कप है इसमें दवा डाली जाती है। सबसे पहले कप में दवा डाली जाएगी, उसके बाद में मास्क को मरीज के मुंह पे लगाया जाएगा और मशीन को प्लग इन किया जाएगा। जैसे जब भी मशीन चालू होगी तो जो दवा है वो वेपर्स बन जाएगी, भाप बनेगी और वो भाप बन के मरीज को श्वास की सहायता से फेफड़ों में तथा जो श्वास नली वहाँ तक चली जाएगी और अपना कार्य करेगी। इसी तरह से बड़ों को और बच्चों को सभी को लगाई जाती है और वह दवा पूरी तरह से अपना कार्य करती है। तो दोस्तों ये कंप्लीट जानकारी थी salbutamol रेस्पुल के बारे में। यदि इसके अलावा किसी अन्य प्रकार के रेस्पुल के बारे में आप डिटेल जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपको जोर से वीडियो बना के दूंगा। तो वीडियो वहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।